हेलो फ्रेंड्स, MX Computer Map का स्वागत है, दोस्तों आज किसी वीडियो का अंदर हम सीखेंगे, कि अगर हमें किसी दुकान का कैस मेमो और या बील बुक बनाना हो, तो हम कैसे बनाएंगे, उभी MS Word का अंदर, तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करने हमारा पेज है, देखिए दोस्तों, यहां पेज बनकर आ गया है, और उसके पहले सबसे पहले हमें क्या करना होता है, दोस्तों, पेज का मार्जिंग लेना होता है, और पेज का साइज मार्जिंग लेने के लिए हमें जाना होता है, पेज ले आउट के अंदर, देखिए द नीचे देखेंगे दोस्तों यहां पर कॉस्टम मार्जिंग दिया हुआ है कॉस्टम मार्जिंग पर हम क्लिक करेंगे देखें दोस्तों और यहां पर हम मार्जिंग कर लेते हैं यहां पर टॉप पर हम क्या करते हैं 0.2 कर देते हैं और बटन में भी 0.2 कर देते हैं और लेट में भी 0.2 कर और राइट में भी 0.2 करेंगे और क्या करेंगे यहां से कि ऐख यहांत और तो यहां पर साइज करेंगे और यहां पर नीचे जब जाएंगे ना देख दोस्तों देखेंगे यहां पर और इसके पास कुछ एक ऐसा इंटरफेस होगा देखे दोस्तों यहां पर देखेंगे वीड़्थ हाइड दिया हुआ हमें पेपर का साइज कितना लेना है वह यहां पर लिखना होता है तो हम यहां पर कर देते हैं दोस्तों 4.5 और 5.5 और यहां से करेंगे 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 तो देखेंगे हमारा यहां पर का साइज बनकर त्यार हो गया अब इसके बास हमें यहां पर डिजाइनिंग बनाना होता है किस मेमो का तो चलिए बनाना हम सुरू करते हैं इसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों यहां से जाते हैं सोट में देखें द उपर वाले कलम को सेलेट कर लेंगे और सेलेट करने के बाद हम जाएंगे लियाउट में देखे दोस्तों यहां पर लियाउट दिया हुआ है और लियाउट में जाने के बाद हम जाएंगे यहां पर मर्ज सेल पर देखे दोस्तों यहां पर मर्ज सेल दिया हुआ है दोस्तों हम किसी कॉम्ण है करेंगे और जाये अयह सेड़ करेंगे और यहां पर लिखना होता है तो हम क्या करता है यहां पर जाते हैं और यहां पर कुछ लिख लेते हैं देखे दोस्तों यहां पर लिखते हैं और इसे थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं और उसके बाद से थोड़ा एंटर मारते हैं देखे दोस्तों और यहां पर हम लिखना चालू कर देते हैं और यहां पर लिख देते हैं जी के बाद हम क्या करते हैं थोड़ा यहां से जाते हैं और यह GST को हम यहां से थोड़ा छोड़ा कर लेते हैं देगे दोस्तों यहां पर हम थोड़ा छोड़ा कर लेते हैं देगे दोस्तों यहां पर छोड़ा कर लेते हैं देगे दोस्तों यहां पर छोड़ा कर लिया और टेक् और उसके बाद से में क्या करना आता है यहां पर नाम लिखना होता है तो चलिए हम नाम लिख लेते हैं तो यहां पर हम लिख लेते हैं क्रिश्णा देखेंगे यहां पर हम नाम लिख सुके हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले इसे सिलेट करेंगे नाम को और यह यहाटा देंगे यहां से देखे दोस्तों और इसको थोड़ा ऐसे थोड़ा और बढ़ा कर लेते हैं दोस्तों इसके स्लेट करेंगे और यहां से थोड़ा बढ़ा कर लेंगे और इसका हम स्टाइल बदल देते हैं यहां पर जाएंगे फोन स्टाइल पर और यहां से क्या करे हम पॉंट करूंड कर नहीं को कुछ अलग कर देंग और यहां से इसका साइज थोड़ा चोटा कर लेते हैं कि दोस्तों और उसके बाद से देखेंगे हमारा साइड काम हो चुका है उसके पाद सामें एडस है एड़े से लिखने के लिए हम जाएंगे यहां पर इंशोर्ट में और इंशोर्ट में जाने के बाद देखेंगे यहां पर हमारा पास टेक्स बॉक्स दिया हुआ हम सिंपल टेक्स बॉक्स पर क्लिक करेंगे और उसके बाद से हम नीचे यहां पर आएंगे देखें दोस्त और इसे हम क्या करते हैं इसे थोड़ा छोटा कर देते हैं और यहां पे लाते हैं और यहां पे रख देते हैं और इस एड़ेस को यहां से करेंगे और थोड़ा इसे छोटा कर लेंगे जाएंगे और यहां से ऑफिल कर देंगे और यहां से नू आउट कर देंगे देखे दोस्तों यहां से इसका आउटाइन और इसका सेल्द भी हड़ और इसको थोड़ा क्या कर लेंगे यहां पे ऐञा तो दोस्तों हमें क्या ख्लbor लिख़्ा गया mm एक यहां से लाएंगे और यहां पे सेट करदेंगे देखें को दोस्तों देखें के हमारा इतना काम हो गयाaker उसके बाद से हमें क्या करना है यहां पर करसर लाएंगे और यहां पर करसर लाएंगा और इसे थोड़ा स्पेस देंगे और उसके बाद से यहां पर थोड़ा चोटा करेंगे करसर को और यहां पर हम लिखना चालो करते हैं सबसे पहले हमें नेम लिखेंगे दोस्तों देखे यहां पर क्या करें डिट लिए और यहां से दोस्तों देखेंगा मारे पास इतना काम हो गया है उसके पर हम क्या करते हैं इसको थोड़ा हम यहां पर लाएंगे और एंटर करेंगे और थोड़ा इसे हम एंटर करेंगे और उसके वाद से दोस्तों इतना हमारा काम हो गया उसके वाद से क्या करेंगे यहां पर करसर लाएंगे और यहां से बेक gregateầy के संब आ करेंगे तो यह उपर चला जाए है सका कि वासम यहां पर जाए गये और यहां पर लिखेंगे दोस्तों तो श्रियल नंबर दॉस्तों देखेंगे यहां पर लिख klaar नंबर लिख चुगे है और इसमें लिखेंगे पार्टिकुलर स् अखले मेंगे दोस्तो यहां पर पार्टिकूलर से भी लिघ गया और अरिशने में हम लिखेंगे दोस्तो रेट गज़ोसक राउंट जोस्तों इतना हमारा काम हो गया उसके बाद समस्वें करेंगे यहां पर करसर लाएंगे और इसको ऐसे छोटा कर लेंगे देखिए दोस्तों इसको हम एसे छोटा करेंगे ऐसे पकड़ेंगे और इसे थोड़ा छोटा कर लेंगे देखिए दोस्तों और इसे थोड़ा हम जूम कर लेते हैं और उसके बासे क्या करेंगे यह सारे text को इसे select करेंगे और उसके बास से हम जाएंगी यहां पर layout में और layout में जाने के बाद यहां पर alignment में जाकर और यहां से alignment top center कर लेंगे देखें दोस्तों यहां पर top center कर लिए दोस्तों देखेंगे हमारे पास इतना काम हो गया उसके बास हम क्या करेंगे यहां पर करसर लाएंगे और करसर लाने के बाद इतने को सिलेट करेंगे और सिलेट करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे का planets कर Jaud embraced criteria से रिम्हें हम यहां पर लाक्ट मैं आएंगे और s House करेंगे दिखेंब सर्फ करेंगे कि मेर्य दोस्तो यहां पे उचल पर यहां पास कुछ सब्ढ़ने सामने आजाए नीमें कि दोस्तो उसके बास से दोस्तों हम आएंगे यहां पर यहां पर लिख देंगे टोटल जो दोस्तों यहां पर टोटल लिख चुक है और टेप बटन डवाएंगे और एक बार फीट टेप बटन डवाएंगे तो फीट देखिए हमारे पास एक ऐसा फिर एक रो बनकर आ गया फिर हम यहां पर आएंगे और यहां पर लिख हैं discount देखpage दोस्तों यहां पर ट्सकाउंट लिखा गया है उसके बाद से हम फिर घ्ट प्रेस करेंगे और फिर पिर टेफ DPötर गरीम कर इसमें आइंगे और इसमें अब लिख देते हैं हम GST दोस्तों देखेंगे यहाँ पर GST लिख चुके हैं उसके बाद से फिर एंटरफरेस करेंगे और फिर इंटरफरेस करेंगे और इसमें आएंगे और इसमें लिख देंगे सॉब टोटल और क्या करेंगे दोस्तों इसको select करेंगे और यहां से home page में जाएंगे और इसको यहां से थोड़ा छोटा कर लेंगे तो देखें दोस्तों यहां पर हमारा इतना काम हो चुका है उसके बाद से दोस्तों क्या करेंगे हम इसको ऐसे select करेंगे सारे को इतने को और इतना select और उसके बाद से हम जाएंगे ले आउट में और ले आउट में जाने के बाद दोस्तों हम यहां पर देखेंगे मर्ज सेल लिखा हुआ हम सिंपल मर्ज सेल पर क्लिक कर देंगे और फिर इसको हम सेलेट करेंगे और यहां पर मर्ज सेल पर क्लिक कर देंगे उसके बाद से दो दोस्तों हमारा इतना काम यहां पर हो गया है उसके बाद से दोस्तों यहां पर करसर को लाएंगे और यहां से टेप प्रेस करेंगे तो देखेंगे हमारे पास एक और कलम रोब बनकर त्यार हो गया है और सिंपल हम क्या करेंगे इसको ऐसे से लेट करेंगे दोस्तों और से ल लाएंगे और यहां से टेप करेंगे तो देखेंगे हमारे पास एक और बक्स सामने आ गया है तो इसके लिए हम क्या करते हैं थोड़ा यहां से पकड़ेंगे और इसे थोड़ा ऊपर कर देंगे देखिए दोस्तों यहां से मार्जिंग को उपर लेंगे और इसे थोड़ा उपर करेंगे और एक पेज लेंगे और यहां से एंटर प्रेस करेंगे और थोड़ा सा इसे उपर कर देते हैं देगे दोस्तों और यहां पर आएंगे और इसे दोनों को सेलेट करेंगे और इसे यहां से माजम थोड़ा नीचे कर लेते हैं और क्या करेंग ले लेंगे और यहां से टेक्स बग करेंगे और यहां से ऐसे सेलेट करेंगे और सेलेट करने के बाद दोस्तों यहां पर हम सिगनेचर लिख देंगे दोस्तों देखेंगे यहां पर हम सिगनेचर लिख सुके हैं और इसका क्या करते हैं इसका आउटलाइन हटा देते हैं तो जाएंगे फिर यहां पर इंसोर्ट में और यहां से शेप में जाएंगे और शेप में जाने के बाद यहां से एक लाइन ड्रोग कर देंगे देखे दोस्तों और इसका कलर हम यहां पर जाएंगे होम टेम में यहां से इसका कलर कर देते हम ब्लेक दोस्तों देखें कि यहां पे हमारा फाइनली एक बिल्भुक बनकर रेडी हो चुका है दोस्तों यह वीडियो कैसा लागा अगर वीडियो अच्छा लागा तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन घंटी को दबादे ताकि जो भी वीडियो में डाले उसक